Hello everyone, welcome to my YouTube channel Sarvagya Academy. आज हम लोग भारत रत्न के बारे में पढ़ेंगे। क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को हिट कर दें ताकि आपको वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो। बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। Go to the question number first. Bharat Ratna की स्थापना कब की गई थी? The right answer is option D, वर्ष उन्नीस सौ चौवन। दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन को भारत रत्न की स्थापना की गई थी। Go to the next question. एक वर्ष में अधिकतम कितने व्यक्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया जा सकता है? The right answer is option second, एक वर्ष में अधिकतम तीन व्यक्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया जा सकता है। परंतु वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में इसका अपवाद देखने को मिला। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में चार लोगों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया: जयप्रकाश नारायण, अमर्त्य सेन, गोपीनाथ बारदोलई तथा Ravishankar. Go to the next question. Bharat Ratna प्राप्त करने वाले प्रथम विदेशी कौन थे? The right answer is option third, Khan Abdul Ghaffar Khan. Khan Abdul Ghaffar Khan को वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में भारत रत्न सम्मानित किया गया, जो कि पाकिस्तान से ताल्लुकात रखते थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम गायिका कौन है? The right answer is option third, M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi को वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में भारत रत्न सम्मानित किया गया तथा लता मंगेशकर को वर्ष दो हज़ार एक में भारत रत्न सम्मानित किया गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कितने गैर भारतीय व्यक्ति हैं जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया? The right answer is option second, दो गैर भारतीय व्यक्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया, खान अब्दुल गफ्फार खान को उन्नीस सौ सतासी में तथा नेल्सन मंडेला। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न से सम्मानित होने वाले व्यक्ति कौन है? The right answer is option D, all of the above. Doctor Sarvepalli Radhakrishnan, Chakravarti Rajagopalachari तथा सी वी रमन को वर्ष उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? The right answer is option third, Lal Bahadur Shastri, जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री तथा दूसरे प्रधानमंत्री भी थे, जिनकी मृत्यु ताशकंद में भारत से बाहर हुई थी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत रत्न से सम्मानित होने वाली प्रथम महिला कौन थी? The right answer is option third, Indira Gandhi. Go to the next question.
अब तक कुल कितने व्यक्तियों को भारत में सम्मानित किया जा सकता है? The right answer is option second, अब तक कुल 48 व्यक्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया जा सकता है। Go to the next question. Nelson Mandela को वर्ष 1990 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। वो किस देश के पूर्व राष्ट्रपति हैं? The right answer is option third, South Africa. Nelson Mandela South Africa के पहले ब्लैक प्रेसिडेंट थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मदर टेरेसा को भारत रत्न से किस वर्ष सम्मानित किया गया? The right answer is option second, 1980। Go to the next question. Bharat के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को भारत रत्न से सम्मानित किया गया। The right answer is option the right answer is 1955। Go to the next question. Bharat के प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया? The right answer is option first, 1962। Go to the next question. Bharat का सर्वोच्च सम्मान क्या है? The right answer is option first, Bharat Ratna. तथा इन क्रमशः पद्म विभूषण, पद्म भूषण तथा पद्मश्री भारत के उच्चतम सम्मान है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत रत्न से अलंकृत होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? The right answer is Chakravarti Rajagopalachari. वर्ष उन्नीस सौ चौवन में तीन लोगों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया, जिनमें चक्रवर्ती राजगोपालाचारी को सबसे पहले भारत रत्न से अलंकृत किया गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत रत्न पदक पर कौन सी लिपि का प्रयोग किया गया है? The right answer is option second, Bharat Ratna पर पदक पर देवनागरी लिपि का प्रयोग किया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मरणोपरांत भारत रत्न देने की शुरुआत किस वर्ष की गई? The right answer is 1955। मरणोपरांत भारत रत्न देने की शुरुआत वर्ष 1955 में की गई। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत रत्न प्राप्त करने वाले एकमात्र खिलाड़ी कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, सचिन तेंदुलकर को वर्ष 2014 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेताजी सुभाष चंद्र बोस को भारत रत्न से मरणोपरांत किस वर्ष सम्मानित किया गया था? परंतु उनकी मृत्यु विवादित होने के कारण भारत सरकार द्वारा puraskar वापस लिया गया है। The right answer is option second, 1992। 1992 में सुभाष चंद्र बोस को भारत रत्न देने की घोषणा मरणोपरांत की गई थी, परंतु उनकी मरने की पुख्ता सबूत न होने के कारण उन्हें भारत सरकार उन्हें यह puraskar नहीं दिया गया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किसने यह कहते हुए भारत रत्न लेने से इनकार कर दिया कि जो लोग इसकी चयन समिति में रहे हों उनको यह सम्मान नहीं दिया जाना चाहिए? The right answer is option third, Abul Kalam Azad, जो कि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे तथा राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम सबसे युवा अध्यक्ष थे। Go to the next question. कितने पूर्व राष्ट्रपति अब तक भारत रत्न से सम्मानित किए जा चुके हैं? The right answer is option third, six. अब तक भारत रत्न से सम्मानित होने वाले छह राष्ट्रपति हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। मरणोपरांत भारत रत्न अब तक कितने व्यक्तियों को दिया जा चुका है? The right answer is option second, चौदह व्यक्तियों को भारत रत्न मरणोपरांत दिया जा चुका है। Go to the next question. Bharat के प्रथम शिक्षा मंत्री जिन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया, किस वर्ष किया गया? The right answer is option second, 1992। Go to the next question. अब तक कुल कितने महिलाओं को भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है? The right answer is option number second, अब तक कुल पाँच महिलाओं को भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। Go to the next question. Bharat Ratna पर प्रथम बार कब रोक लगाई गई थी? The right answer is nineteen ninety seventy seven. वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में भारत रत्न पर जनता पार्टी द्वारा रोक लगाई गई थी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत रत्न पर दूसरी बार कब रोक लगाई गई थी? The right answer is option second, nineteen ninety two. Nineteen ninety two में भारत रत्न पर रोक लगाई गई थी क्योंकि पीआईएल केरल और मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में दाखिल की गई थी। PIL means public interest litigation, जिसमें यह कहा गया था कि भारत रत्न आर्टिकल 18 का उल्लंघन करता है, जिसमें उपाधियों का अंत बताया गया है। परंतु सुप्रीम कोर्ट ने इस पर फैसला सुनाते हुए यह बताया कि भारत रत्न किसी भी प्रकार की उपाधि नहीं है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस वर्ष भारत रत्न चार व्यक्तियों को दिया गया? The right answer is option second, वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत रत्न चार व्यक्तियों को दिया गया। जयप्रकाश नारायण, अमर्त्य सेन, गोपीनाथ बारदोलोई तथा रविशंकर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मरणोपरांत भारत रत्न लाल बहादुर शास्त्री को किस वर्ष दिया गया? The right answer is 1966।
उन्नीस सौ छाछठ में मरणोपरांत भारत रत्न लाल बहादुर शास्त्री को दिया गया, जो कि मरणोपरांत भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संविधान सभा के निर्माता डाटा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया? The right answer is option number second, उन्नीस सौ नब्बे। Go to the next question. Bharat Ratna प्राप्त करने वाले सबसे युवा व्यक्ति कौन है? The right answer is option fourth, Sachin Tendulkar. Sachin Tendulkar को भारत रत्न वर्ष 2014 में दिया गया था। जब उन्होंने उन्हें यह puraskar दिया गया तब वो मात्र 40 साल के थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत रत्न प्राप्त करने वाले सबसे वृद्ध व्यक्ति कौन है? The right answer is option second, Dhondo Keshav Karve. Dhondo Keshav Karve को भारत रत्न वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में प्रदान किया गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत रत्न मेडल को किस रंग के फीते के साथ पहनाया जाता है? The right answer is option fourth, सफ़ेद रंग के फीते से। Go to the next question. Bharat Ratna किसके द्वारा प्रदान किया गया? The right answer is Bharat Ratna Bharat के राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किया जाता है। Go to the next question. Bharat Ratna के साथ कितने रुपए की राशि प्रदान की जाती है? The right answer is option fourth, किसी भी प्रकार की कोई राशि प्रदान नहीं की जाती है भारत रत्न के द्वारा। Go to the next question. वर्ष 2019 में भारत रत्न किसे प्रदान किया गया? The right answer is all of the above, option fourth, Bhupen Hazarika, Nanaji Deshmukh तथा प्रणब मुखर्जी। तीन लोग को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था वर्ष 2019 में। Go to the next question. Bharat Ratna संगीत के क्षेत्र में कितने लोगों को दिया जा चुका है? The right answer is option third, Bharat Ratna संगीत क्षेत्र में पांच लोगों को दिया जा चुका है। Go to the next question. पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को लाल किले में आयोजित समारोह में प्रदर्शन करने वाले व्यक्ति कौन है जिन्हें भारत रत्न सम्मानित किया गया? The right answer is option third, Lata Mangeshkar. Lata Mangeshkar ने पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को लाल किले में आयोजित समारोह में संगीत का प्रदर्शन किया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत के पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम को भारत से किस वर्ष सम्मानित किया गया? The right answer is option second, nineteen ninety seven. Go to the next question. Bharat Ratna का निर्माण भारत रत्न का निर्माण कहाँ होता है? The right answer is option first, Alipore Taksal, जो कि कलकत्ता में स्थित है। Go to the next question. Bharat Ratna किस धातु से बनता है? The right answer is option second, तांबा। Go to the next question. Bharat Ratna पदक का आकार कैसा होता है? The right answer is option second, people के पत्ते जैसा।
Thank you very much. अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस कर दें। Thank you.